साथियों मैं सुबेदार शिवराम रिटायर्ड आज तारीख है 15 जून 2014 मैं कुछ दिनों से घर बनवा रहा था तो इसकी वज़े से मैं लगबग पिछले एक देड़ महीने से कोई वीडियो नहीं डाल सका और मुझे इसमें कटिंग करने का भी मौका नहीं लगा तो इसमें जितनी फलन आई थी हमने छोड़ दिया तो फलन मुझे लगता है कि इसमें फल तुनवाने की जरूर नहीं अपने जरूरत भरका यह फल ही रखता है बाकी अपने आप गर्मियों में यह देता है गिरा अब फल जितना इसमें पौधे में है मेरे हिसाफ से जिस तरह यह देखना पड़ेगा क्योंकि ज्यादा ज्यादा 50-60 फल पर पौधे ले सकते हैं क्योंकि अभी पौधाय दो साल का हुआ नहीं है 27 जुलाई 2023 को यह कंप्लीट दो साल का होगा इस वजह से हमने ज्यादा कुछ लिया नहीं है अब पौध हमने कटिंग करी नहीं देखना चा लेकिन हमारे खेत में तो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है कि मौधों में ऐसा कुछ दिक्कत है देखिए हर पेड में क्या है कि जरूरत भड़के बस वहीं 50-60 फल से उपर मुझे दिख नहीं रहे क्योंकि इसमें आया था 1500-1200 इस तरह फल आया हुआ था लेकिन सब फूल गय सब्सक्राइब निकल पड़े हैं और यह देखो फल भी लगे हैं और कल्ले भी मजबूत दावे के साथ बढ़ रहे हैं तो हम इसकी कटिंग जो इस फलन को ले लेंगे इस फलन के बाद हम सितंबर के माह में ही मतलब जो है का इसका कटिंग का हम प्लान कर रहे हैं क्योंकि सब्सक्राइब भी बड़े होने जा रहे हैं तो मैं इनको जो है सितंबर के महीने में इसकी कटिंग कराऊंगा और तब तक मेरे घर कंप्लीट हो जाएंगे साथियों पीछे देखो चोटा सामने यहां पर भी स्टोर रूम बनाया हुआ है बाग में और मगल के गाउं में तो मेरे बाग में ताइबान घंका तो बहुत ही बढ़िया मतलब जो पौधा है विकास हुआ क्योंकि मैंने गर्मी में हर आट दिन में दस दिन में पानी दिया हुआ है जिसकी वजह से हमारी बाग बहुत ही उंदा किसम की तयार हुई है अब आगे आने वाले समय में हम इ देते रहेंगे जय हिंद जय भारत शुबेदार सिवराम रिटायर्ड अचल गंज उन्नाव उत्तर प्रदेश मेरा मोबाइल नंबर है 960-6588-096 किसी भी समस्या के लिए जो ताइवान पिंक में नए किसान लगाना चाहते हैं या कोई हमसे सुझाव लेना चाहते हैं तो बेहिचक मेरे से इस मोबाइल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और बागवानी दो तरह की करनी चाहिए जैसे हमाई पास मालो दस साड़े छे एकल के बाग में हमने लगभग दो एकल के आसपास देशी कर रखा मैं अभी जस्त इसके बाद में देशी का भी रिवीव किता हूं जय हिंद जय भारा